ओम श्यायति अप्सक्र वसौगत है, आज हम कर रहे हैं रिकॉर्ड एक 29 सप्टेंबर की श्री बर्तान की परमप्रता परमात्मा चाहते हैं कि जो महापरिवतन होने वाला है, जो हम कहते हैं कि कल्यूक से सत्यूगाना या ग्रेट ट्रांजिशन होना, उस ट्रांजिशन में ह विर्णेशन में परम रेटी हो जाएं और एवर रेडी हो जाएं पर है यह ट्रांजिशन किस टाइप का है लोग आज चारो तरफ अगर देखें आप आप देखेंगे, इंसानों की health में problem है, धन है लेकिन health नहीं है, किसी के health है तो धन नहीं है, किसी के relationship बच्चे है तो धन नहीं और धन भी ठीक नहीं है, तो यह जो inequality हुई है, जो यह पराबरी नहीं है, यह जो imbalance हुआ हुआ है, इस को कहते हैं घोर कल यूग, और पर मात्मा चाते हैं कि उनकी जो बच्चे हैं, आप भी बच्चे हैं और मैं भी इनका बच्चा हूँ, और ऐसे बहुत अर्बो खर्बो, 700 करोड आत्मे, 800 करोड आत्में उनके बच्चे हैं, जो कि आज दुख में हैं, तो हर जगा कही न कहीं तुफान है, चाहे संबंदों में लोगों की नौकेयां गई हूँ है, बीमारीय बढ़ रही हैं, और तनाव पढ़ रहा है रिष्टों में, तो ये सारी चीज़ए भढ़ रही हैं, परमात्मा चाते हैं कि इसस खत्व हो चात्व हो चाते हैं कि आपके पास में धन भी हो, प्रोसपेरीटी में लगगी, धन prosperity हो, सुख हो, शान्ती हो, प्रेम हो, खुशी हो, और साथ साथ दुर्स शरीर हो, अगर आप यह चांदते हैं, तो परमात्मा कहते हैं, कि इसके लिए महा परिवर्तन बहुत जरूरी है, और वो महा परिवर्तन है great destruction, जिसको कि हम कयामत का समय भी कहते हैं, महा काल का समय भी कह position है, कल्युक से सत्युक की तरफ, लेकिन क्या हम ready हैं, कल्युक से सत्युक की तरफ जाने के लिए, लेकिन सत्युक जाने से पहले भी एक और जगा जाना है, जिसको कहते हैं, परमता हम वापस लोटना है, परमात्मा के साथ में, जिसको हम फादर कहे हैं, अल्ला कहें, कि हम उपर जाने के लायक हैं कि नहीं, ये चेक करना हमारा प्रमकुमारीज में होता है, जो कि इन्वर्स्टी है जहां पर भी परमपिता परमात्मा हमें conditions देते हैं, हमें अपनी purity चेक करने के लिए और हमें तरीका बताते हैं कि हमें pure कैसे बनना है, और शांत कैसे रहना है, परमात्मा के साथ में जितना होगा, उतना हम detach होगे, ना किसी से दुख लेंगे, ना किसी को दुख देंगे, और ये एक journey है, जो किसी की आती है, ये journey क्या है, इसको हम थोड़ा सा समझें, परमात्मा कहते हैं, विनाश के पहले, ever ready रहने वाले, समान और संपन भवा, समान अगर हमारे पास में कोई और करमों की खारण से कहीं बंधन रह गए हैं, तो शरीर छोड़ना मश्कुल होगा, क्योंकि वो विक्तियाद आएगा, जिसके साथ आपने बुरा किया है, या किसी का धन लूटा, या किसी के साथ में गलत वैवार किया, या किसी के साथ में संब मिलता है, तो संगम युकी मौज मनानया मनाओ, लेकिन रहो एवर अड़ी, क्योंकि फाइनल विनाश की डेट कभी भी पहले मालूम नहीं पड़ेगी, अचानक होना है, परमात्मा ब्रमकुमारी उसमें कि स्पिर्चुल स्टडीज में कहते हैं कहीं सालों से, कि ऐसी बिमा यह चीज कहीं पचासो साल पहले बोल दिए थी, ऐसी सी बिमारी आहेंगी, अब परमात्मा ने यह भी खा था कि तीसरे महा विश्व यूद के नगाड़े बजेंगे, अब सुनते भी आ रहे हैं, ऐसी इस के बारे में, लेकिन कहीं सारे लोग कहते हैं यार, ब्रमकुमारी इस तो सर्फ विनाश कहता है, विनाश कहता है, सब खतम हो जाएगा, कभी कुछ अच्छा नहीं कहते हैं वो लोग, अच्छा क्यों नहीं कहते हैं, आपको सारो सारे विश्व में, अगर आप अपने मन की आँखों को खोलें, दिल की आँखों को खोलें, सर्फ ये फिजिक कैसी लोगों की, आप किसी भीgestellt बड़ होस्पियन में चले जाएं, किती पीड़ा है वहाँपर, किते तुकी हैं यहाँबर अपने ही निकट सम्भंदियों में देख ले है किसी के पास धन है किसी के पास नहीं है किसी के पास सेहत है किसी के पास नहीं है inequality है तो क्या हम selfish हो सकते हैं मेरे लिए तो सोर गए, मेरे पास धाने, मेरे पास संपत्ती तो मेरे लिए तो ठीक है, बाकी दुनिया का क्या करूम है परमात्मा कहते हैं इस इन दुनिया में balance लाना है तो इस पुरानी दुनिया को परिवर्तन होना पड़ेगा जिस कहते हैं महाविनाश तो अब ये महाविनाश तो होना है हो कही रहेगा ये सब के अच्छे कले हैं सिर्फ एक दो के अच्छे कले हैं सब के अच्छे कले हैं तो प्रमतर कहते हैं, फाइनल विनाश की डेट कभी भी पहले मालूम नहीं पड़ेगी, क्या करोना वारेस की डेट पता थी आपको? नहीं, एवर रेडी नहीं होंगे, तो धोका होगा, हो जाएगा, इसलिए एवर रेडी रहो, अब एवर रेडी रहें कैसे? हमारे सारे कर्म करते हुए, चीज़ों से लगाब नहीं, नुकसानों तब भी लगाब नहीं, उसमें फ़ैदा हो, तब भी बहुत excitement नहीं, पिल्कुल समद्रिष्टी, समभाव, same condition, चाए निंदस्तुती हो, चाए लाभानी हो, चाए जय पराजे हो, हर चीज़ में एक समान स सिति, जो समाधी की सिति कहते हैं, वो पहुचना हमारा प्रमकुमारी के ज्ञान के द्वारा पॉसिबल है, जो के हम सीखते हैं, फिर प्रमक कहते हैं, जैसे बाप संपन है, वैसे साथ रहने वाले भी समान और संपन हो जाएंगे, समान बनने वाली ही साथ चलेंगे, किस के समान, परमात्मा के समानों के जैसा बनना, परमात्मा निराकार है, विदे ही है, हमें भी विधी बनने की प्रैक्टिस, निराकार बनने की प्रैक्टिस, निराकारी, निराहंकारी और निर्वेकारी बनने की प्रैक्टिस करनी पहुत जरूरी है, जो कि ये हर दिन का प्रोसेस हैं और यह कर आप सकते हैं तब जब आप प्रमा कुमारी इसमा करके इस विद्य को लेते हैं और इसका ग्यान आप अपने अंदर समाते हैं हर दिन इसके साथ ओम श्यंति